तो बच्चों नमस्कार। लीजिए कक्षा दसवीं के गणित में हम आज samantar madhy के prashnavali-2, जिसमें हमको samantar madhy gyat karana है। इसका सूत्र सिंपल सा होता है। यदि दो पदों का samantar madhy gyat karana है तो A plus B upon two, यानी samantar madhy बराबर ए धन बी बटे दो। ए क्या है? तो जो दो पद दिए रहेंगे उसमें से पहला पद को आप ए मानोगे, दूसरे को बी मानोगे। तो इस सूत्र में हम यहाँ पर मान रख देते हैं, ए के बराबर प्लस एक बटे दो और बी के जगह पर माइनस एक बटे दो रखेंगे। और इस तरह से हम देखते हैं कि ए के जगह पर एक बटे दो और धन यहाँ पर है, लेकिन ये जो सूत्र में माइनस आया है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, एक बटे दो अपान फिर यहाँ पर इस सूत्र का दो। तो बच्चों इस तरह से जीरो अपान टू बराबर आपका जीरो होगा, क्योंकि जीरो को दो हिस्सा करोगे तो क्या मिलेगा, जीरो ही आएगा। तो ये माध्य है यहाँ का, दोनों के बीच में दोनों का माध्य जीरो हुआ। इसी तरह से जो कई बार प्रश्न आया है, दूसरा प्रश्न देखिए, प्रश्न दो आपका है X square plus three X Y और X square, y square minus three X Y का samantar madhy ज्ञात करो, ज्ञात कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हम वही सूत्र लिखेंगे, हल करके लिखिए यहाँ पर, हल samantar madhy बराबर A plus B upon two. A में ये पूरा आएगा और बी में ये आएगा। इसको आप यहाँ पर अंक न दे करके शब्दों को दे दिया है तो उसी को आपको रखना है। पहले की जगह पर X square plus three X Y और प्लस करके यहाँ पर चूंकि माइनस नहीं है वाई में तो Y square minus three X Y upon two.
तो बच्चों यहाँ पर देखोगे कि प्लस में आपका थ्री एक्स वाई है और माइनस में भी है, तो ये निरस्त हो जाएगा, घट जाएगा। इससे बचा हमारा माध्य क्या होगा, ऊपर में जो बचा है उसको देख लीजिए, X square plus Y square, ये आपका X square plus Y square अपान दो का दो, तो ये आपका samantar madhy हुआ। तो इस तरह से ये तो सिंपल क्वेश्चन है जो दो नंबर में आपके आते हैं। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न तीन। तो बच्चों देखिए ये प्रश्न है आपका, दो संख्याओं का samantar madhy, samantar madhy सात और गुणनफल पैंतालीस है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। इस तरह के प्रश्न भी आते हैं। तो हमको इसके लिए एक सूत्र की आवश्यकता होगी। सबसे पहले तो samantar madhy हम लिख लेते हैं। दिया है माना संख्याएं ए और बी हैं, माना संख्याएं अभिष्ट संख्याएं, हल लिखिए यहाँ पर, आप सही तरीका से लिखोगे तो आपको नंबर मिलेगा। माना संख्याएं ए और बी हैं, जब कोई संख्या नहीं दिया है तो आप अपने तरफ से चुनोगे, माना संख्याएं, संख्या ए और बी है। तो बच्चों इसका क्या होगा, अतः samantar madhy सूत्र को लिखेंगे आप, अतः samantar madhy इसका क्या दिया है, सात दिया है, बराबर A plus B upon two, यानी ए धन बी बटे दो। अब यहाँ पर उसके मान को लिख देंगे, क्या दिया है, सात दिया है, अंक को नहीं दे करके उसका मान को दे दिया है, तो हम यहाँ पर उस मान को लिख देंगे, यानी सात बराबर ए धन बी बटे दो। अब बच्चों इसको आप इधर लेकर के गुणा कर दीजिए, भाग में है, इधर जाके सात के साथ गुणा हो जाएगा, इसलिए ए धन बी बराबर सात दूने चौदह, सात गुणित दो बराबर यहाँ पर लिख देता हूँ चौदह। ये इसको आपको समझाने के लिए लिखा हूँ, बराबर चौदह। अब हमको जो सूत्र की आवश्यकता है उस पर आ जाते हैं। दिया है, क्या दिया है, अब दूसरा ले लेते हैं। दिया है ए और बी का गुणनफल पैंतालीस है, यहाँ से हमको पैंतालीस है। अब ए और बी का गुणनफल पैंतालीस है तो हम इसको क्या लिखेंगे, ए गुणित बी बराबर पैंतालीस, और इसको हम समीकरण दो लिख लेते हैं और यहाँ पर जो लाए थे ये इसको एक लिख लेते हैं, समीकरण एक। इसको ध्यान देंगे। अब जो सूत्र की आवश्यकता है उसको यहाँ पर हम लिखेंगे। सूत्र है हमारा, हमें ज्ञात है कि आपका यहाँ पर जब दोनों का माध्य और गुणनफल दिया हो तो सूत्र आपको लगाना है ए माइनस बी का पूरे का वर्ग बराबर होता है ए प्लस बी का वर्ग माइनस फोर ए बी। अब बच्चों यहाँ पर जो ए प्लस बी पहले समीकरण में मान आया है और ये ए बी का मान पैंतालीस है, इसको यहाँ पर रख देंगे और यहाँ पर ए प्लस बी का एक, अब ए प्लस बी का मान क्या आया है देखिए, ए प्लस बी बराबर चौदह, यहाँ पर हम सूत्र में चौदह रख देंगे। यहाँ पर चूँकि ए प्लस बी है, यहाँ पर हम क्या रख देंगे, चौदह रखेंगे, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर चौदह का स्क्वायर ऋण ए बी, चार का चार रहेगा, फोर का फोर गुणित ए बी का मान पैंतालीस है। यहाँ पर देखिए समीकरण दो से ए बी बराबर पैंतालीस है, यहाँ पर पैंतालीस को रख दिए। यहाँ पर आप लिख सकते हैं समीकरण एक और दो से, यहाँ पर लिख दीजिए समीकरण एक और दो से, ये, ये मान आपको मिलेगा, यानी ए माइनस बी का पूरे का वर्ग बराबर चौदह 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 गुणित चौदह, दो बार गुणा होगा वर्ग है तो इसका आता है एक सौ छियानवे, चौदह चौदह में एक सौ छियानवे माइनस पैंतालीस चौक आपका होगा एक सौ अस्सी।
अब एक सौ छियानवे में एक सौ अस्सी गया तो बचा हमारा सोलह, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर सोलह। तो बच्चों इसलिए हम यहाँ पर इम्प्लाइज करते जाएंगे जैसे आप लगाना चाहो। इसलिए ए माइनस बी इधर वर्ग है तो इधर वर्गमूल हो जाएगा, A minus B equal to करनी सोलह। और इसका मतलब तो आप जानते हो, इसका वर्गमूल हमको ज्ञात करना है, यानी चार आएगा, चार चौक सोलह होता है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, करनी सोलह को चार गुणित चार, और एक जोड़ी के बदले में एक चार बाहर आता है, यानी ए माइनस बी बराबर चार हो गया। अब बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे, हम पहले सूत्र में हम प्राप्त किए थे ए प्लस बी बराबर चौदह, और यहाँ पर आया है ए माइनस बी बराबर चार। तो इन से हम आगे हल करेंगे समीकरण एक, और इसको लिख दीजिए समीकरण, ये दो लिए थे, दो लिए थे, अब इसको तीन दे देते हैं, एक और तीन से, इसी से हमारा समीकरण ए और बी का मान आएगा। समीकरण एक और समीकरण तीन से। पहला समीकरण देखिए क्या है, ए प्लस बी बराबर चौदह। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ समीकरण का, ए प्लस बी बराबर चौदह। तीसरा क्या है, ए माइनस बी बराबर चार, यहाँ से तीन का मान। अब बच्चों इसको हम सिंपल से जोड़ देंगे तो ये बी जो है निरस्त हो जाएगा और टू ए बराबर ये प्लस करेंगे तो टू ए बराबर आपका चौदह चार अट्ठारह जुड़ेगा, प्लस कर दीजिए यहाँ पर, तो ये हो गया टू ए बराबर अट्ठारह। इसलिए ए बराबर ये गुणा है इधर जाके भाग हो जाएगा अट्ठारह बटे दो बराबर नौ। तो बच्चों अब हम इसको इस किसी भी समीकरण में रख देंगे, चाहे तीन में रखो चाहे एक में रखो, एक का यह मान चलिए इसी में रख देते हैं, तीन में, किसी में भी रख देंगे तो आपका मान बी का आ जाएगा समीकरण तीन में रखने पर।
तीन क्या है, ए माइनस बी बराबर चार, ए का मान है नौ, यानी नौ नौ ऋण बी बराबर चार। इसलिए बच्चों यहाँ पर हमारा आएगा बी को इधर ले जाएंगे, माइनस में इधर से प्लस हो जाएगा, ये चार इधर चला जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, यानी नौ ऋण चार बराबर बी, और इसलिए नौ में चार गया तो बी बराबर पाँच। तो बच्चों इस तरह से आप इन दोनों संख्याओं को प्राप्त कर चुके हैं। अतः लिख दीजिए, अतः संख्याएं कितना है, ए बराबर नौ और बी बराबर पाँच, यानी संख्याएं नौ और पाँच हैं। तो देख लीजिए इनका इनका योग कितना हो रहा है, चौदह, नौ और पाँच चौदह हो रहा है। इनका गुणनफल कितना है, नौ पंचे पैंतालीस। तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हो। अतः संख्याएं यहाँ पर लिखिए लास्ट में, अतः संख्याएं नौ और पाँच हैं। तो ये इस तरह से आपको हल करना है।